साहिब गंज जिले के उध्वा प्रकंट चित्र के राधानगर गाउं के ओंप्रकाश स्वर्नकार से बीते दिन बुद्वार की शाम से राशिम राधानगर पत पर चार नंबर पुल के पास कुछ नकाद पोश अपराधियों ने बाइक समेत 10,000 रुपे लूट कर फरार हो ग उन से लूट कर अपराध कर्मी फरार हो गया था वहीं शुकरवार को एस पी अनुरांजन की स्पोर्ट टा ने बताया कि लूट कांट को लेकर बढ़ एहरवा थाना में प्रात्मी की दर्ज कर अग्यात अबराधियों के विरुद चापे मारी अभियान चलाया गया एस पी ने बताया कि बढ़ एहरवा एटपी उप्रदी बुराव के नेतरित्व में एक टीम गठित कर तक्नीकी और पेशेवर तरीके से लूट कांट का सखल उद्भीदन कर लिया गया और इस लूट पार्ट में तीम लोगों को पुलिस ने गिरफतार किया साथ ही इन अभियुक्तों द्वारा बताये गए निशान देही से लूटा गया याम हाम बाइक वा सफेद रंका स्मार्टफोन के साथ एक देशी कटा को भी बराम किया गया एस पी ने बताया 48 घंटे के भीतर लूट कांड में शामिल राजमहल थाना क्षेतर के निवासी महादेव मंडल पिता हरना रायर मंडल समेत अन्य दो अभियुक्त पंकर स्वर्नकार पिता दिलीप स्वर्नकार वकिशोर हजारी पिता लाल चंध हजारी डोन्नो अभियुक स्वर्नकार और किशोर हजारी के ऊपर एक-एक मामला दर्ज हैं सब ही गिरफतार अभियुक्त को ही आएक पिरासत में जेल भीज दिया गया बीते दिनांग एक दिसमबर को सिरासिन रादानगर रोड में संध्यागर समय एक स्वर्म गैपारी से उसके मुट सांकिल उटने की घटना गटित थी जिसके संदर में बढ़रवा थाना कांट संख्या 221 दर्ज की गई तथा न संधान प्रागम किया गए तता अपरादियों के गिफ्तारी के लिए अनुमंडल प्लिस प्राथकारी बढ़रवा के निचे तुमें एक टीम गटित की गई और इस टीम ने बहुत ही जल 48 गंटे के अंदर इस कांट का उद्वेधन सफलता पूर्वक किया है तथा इस कांट में सम्मिलित अपरादियों की गिफ्तारी की गई तथा उसमें लूटे गए मोबाईल मॉर्साइकिल तथा अन्य समान बरामत किये गए साथ इनके गिफ्तारी के दरण एक अवैध हत्यार भी मि कि तिहास रहा है और यह पूर में अभी इस तरह के घटनाव में सम्मिलित रहे हैं नहीं नहीं हुए हम लोग उसका प्रियास कर दें